हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर फोर सरल समीकरण प्रश्नावली 4.2 से क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करेंगे। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर वन देखिए, पहले चर को पृथक करने वाला चरण बताइए और फिर समीकरण को हल कीजिए। इस क्वेश्चन में हमें कहा गया है कि हमें पहले जो है चर को पृथक करने वाला चरण बताना है और फिर समीकरण को हल करना है। तो ए पार्ट देखिए, समीकरण दिया गया है x minus one बराबर ज़ीरो, ये समीकरण दिया गया है हमें। तो इसमें देखिए चर क्या है, x, ये क्या है, चर है। तो हमें क्या करना है, चर को अलग करना है, मतलब x को हमें अलग करना है। वो हम कैसे करेंगे, हम माइनस एक को यहाँ से हटा देंगे और फिर x का मान निकालेंगे। अब देखिए माइनस एक को यहाँ से कैसे हटाएंगे, ये देखिए माइनस एक है, हम कैसे हटाएंगे इसे, हम दोनों तरफ क्या कर देंगे, एक जोड़ देंगे। यहाँ पर भी हम एक जोड़ देंगे और यहाँ पर भी हम एक जोड़ देंगे, तो ये माइनस एक जो है हट जाएगा। तो देखिए दोनों तरफ एक जोड़ने पर यहाँ भी हम एक जोड़ देंगे बाएं पक्ष में और यहाँ पर दाएं पक्ष में भी हम एक जोड़ देंगे, तो x minus एक जमा एक बराबर जीरो जमा एक। अब देखिए ये माइनस का है, ये प्लस का है, तो दोनों को घटा देंगे, एक में से एक गई कितना आएगा, जीरो आएगा, तो इन दोनों को हमने काट दिया। तो यहाँ क्या आएगा, x बराबर जीरो में एक जोड़ेंगे कितना आएगा, एक। तो देखिए x का मान क्या आ गया, एक। तो ये तो देखिए हमने किस चरण द्वारा x को अलग करा है, दोनों तरफ एक जोड़ने पर। ठीक है, नेक्स्ट बी पार्ट देखिए, बी पार्ट देखिए x जमा एक बराबर जीरो। ठीक है, अब हमें x को अलग करना है, तो इसका मतलब हमें यहाँ से प्लस एक को हटाना होगा। ठीक है, हमें x चाहिए, हमें प्लस एक को यहाँ से हटाना होगा। तो कैसे हटाएंगे, दोनों तरफ हम क्या कर देंगे, एक से घटा देंगे। यहाँ पे भी माइनस एक कर देंगे और यहाँ पे भी माइनस एक कर देंगे। तो देखिए दोनों तरफ से एक घटाने पर यहाँ से भी हम एक घटा देंगे, x जमा एक माइनस एक बराबर जीरो माइनस एक। देखिए एक में से एक गए, जीरो आएगा, तो ये हमने काट दिए। यहाँ क्या बचा, x बराबर जीरो माइनस एक, यहाँ क्या आ जाएगा, माइनस एक। आंसर। तो हमने x का मान निकाल दिया, क्या आ गया, माइनस एक। नेक्स्ट सी पार्ट देखिए, x minus एक बराबर पाँच। ठीक है, अब x को अलग करना है तो माइनस एक को यहाँ से हटाएंगे और x का मान निकालना है। तो माइनस एक को कैसे हटाएंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ माइनस का एक है, तो हम क्या करेंगे, प्लस का एक जोड़ देंगे दोनों तरफ, इस तरफ भी और इस तरफ भी। तो दोनों तरफ क्या करेंगे, एक जोड़ेंगे। तो दोनों तरफ एक जोड़ने पर अब यहाँ भी एक जोड़ देंगे और यहाँ भी एक जोड़ देंगे, तो x minus एक जमा एक बराबर पाँच जमा एक। एक में से एक गए, ज़ीरो आएगा, तो ये दोनों तो काट देंगे हम, तो यहाँ क्या बचा, x बराबर पाँच में एक जोड़ेंगे कितना आया, छः। तो x का मान क्या आ गया, छः। नेक्स्ट डी पार्ट देखिए, नेक्स्ट डी पार्ट देखिए, समीकरण दिया गया है x जमा छः बराबर दो। अब देखिए इसमें चर क्या है x, हमें इसे अलग करना है तो कैसे करेंगे हम प्लस छः को यहाँ से हटा देंगे। तो प्लस छः को यहाँ से कैसे हटाएंगे, हम क्या करेंगे दोनों तरफ से छः घटा देंगे। तो दोनों तरफ से छः घटाने पर यहाँ से भी छः घटा देंगे और यहाँ से भी छः घटा देंगे, तो x जमा छः माइनस छः बराबर दो माइनस छः। अब देखिए छः में से छः गई जीरो, तो इनको काट देंगे, क्या बचा यहाँ x। अब देखिए ये प्लस का है ये माइनस का है, तो क्या करेंगे इन्हें माइनस करेंगे, छः में से दो गए कितना आएगा चार, बड़ी संख्या क्या है छः, छः के साथ कौन सा निशान है माइनस का, तो x बराबर माइनस चार, x का मान क्या आ गया माइनस चार। ई पार्ट देखिए y minus चार बराबर माइनस सात, ये समीकरण दिया गया। अब इसमें चर क्या है y, y को अलग करना है तो मतलब माइनस चार को हमें यहाँ से हटाना है। तो माइनस चार को कैसे हटाएंगे हम, दोनों तरफ देखिए ये माइनस का चार है तो दोनों तरफ हम क्या करेंगे चार जोड़ देंगे और y का मान निकाल लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ चार जोड़ने पर यहाँ भी चार जोड़ देंगे हम, यहाँ भी चार, तो देखिए यहाँ भी मैंने चार जोड़ दिया और यहाँ भी चार जोड़ दिया। देखिए ये माइनस का है प्लस का है, तो दोनों को घटाएंगे, चार में से चार गए कितना आएगा जीरो, तो मैंने ये काट दिए। यहाँ क्या बचा y बराबर, देखिए ये माइनस का है ये प्लस का है, तो अब क्या करेंगे इनको माइनस करेंगे, सात में से चार गए कितना आएगा तीन, बड़ी संख्या क्या है सात, सात के साथ कौन सा निशान है माइनस का, तो y का मान क्या आएगा माइनस तीन। ठीक है, नेक्स्ट एफ पार्ट देखिए, एफ पार्ट देखिए y minus चार बराबर चार, ये समीकरण दिया गया है। इसमें अब हमें y क्या है चर है, तो y को अलग करना है तो क्या करेंगे माइनस चार को यहाँ से हटा देंगे। तो माइनस चार को हटाने के लिए क्या करेंगे, ये देखिए माइनस का चार है तो हम क्या करेंगे दोनों तरफ चार जोड़ देंगे और फिर y का मान निकाल लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ चार जोड़ने पर यहाँ भी चार जोड़ देंगे और यहाँ भी चार, तो y minus चार प्लस चार बराबर चार प्लस चार। अब देखिए ये प्लस का ये माइनस का, तो माइनस हो जाएंगे, चार में से चार गई जीरो, तो इन्हें काट लेंगे। यहाँ क्या बचा y बराबर चार में चार जोड़े कितना आया आठ, तो y का मान क्या आ गया आठ आ गया। नेक्स्ट जी पार देखिए समीकरण दिया गया है y जमा चार बराबर चार। अब इसमें चर क्या है y, तो y को हमें अलग करना है तो हम क्या करेंगे प्लस चार को यहाँ से हटा देंगे। और कैसे हटाएंगे, हम दोनों तरफ से चार घटा देंगे। तो देखिए दोनों तरफ से चार घटाने पर यहाँ से भी चार घटा देंगे हम, y जमा चार माइनस चार बराबर यहाँ से भी चार घटा देंगे, चार माइनस चार। देखिए ये प्लस का ये माइनस का, तो चार में से चार गई जीरो, तो इसे काट देंगे, क्या आएगा y बराबर चार में से चार गई जीरो, तो y का मान क्या आ गया जीरो। ठीक है, अब h part देखिए, एच पार्ट में समीकरण दिया गया है y जमा चार बराबर माइनस चार। अब देखिए चर यहाँ पे y है, y को अलग करना है तो कैसे करेंगे, प्लस चार को यहाँ से हम हटा देंगे। कैसे हटाएंगे, देखिए प्लस चार है तो हम क्या करेंगे, दोनों तरफ से चार घटा देंगे। तो दोनों तरफ से चार घटाने पर यहाँ से भी चार घटा देंगे और यहाँ से भी, तो y जमा चार माइनस चार बराबर माइनस चार और फिर यहाँ से भी चार घटाना है तो माइनस चार। तो देखिए चार में से चार गई जीरो, तो ये तो काट दिया हमने, तो क्या आएगा y बराबर, देखिए ये दोनों किसके हैं, माइनस के, तो प्लस होंगे, तो माइनस चार और माइनस चार कितना आ जाएगा, माइनस आठ। तो y का मान क्या आ गया, माइनस आठ। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.